हेलो टू एवरीवन तो भाई लोग, मैं होप करता हूँ आप बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और Vlog with Jaat की न्यू video में आपका स्वागत है। तो भाई लोग, आज अपने सामने है Hyundai Grand i10 1.2 sports के बारे में। गाड़ी का लुक बहुत ज़्यादा सही दिया गया है और बात कर लें इसकी लेंथ की तो 3765 mm की काफ़ी अच्छी खासी लेंथ दी गई है। अच्छी खासी फाइव सीटर थी जो Hyundai ने एक और अपनी नई गाड़ी निकाली थी ग्रैंड i10 Nios, वो थोड़ी सी इससे छोटी है। वो अगर देखा जाए तो मैं कहूँ तो मारुति सुजुकी की सेंट्रो जैसी है। बाकी अगर इस गाड़ी की अगर हम बात कर लें तो भाई लुक वाइज ये गाड़ी काफ़ी अच्छी है। पाँच से छह साल इस गाड़ी को हो चुके हैं। आप एक बार इसका पूरा आउटलुक देख लो। ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लें तो भाई 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। और गाड़ी की अगर हाइट की बात कर लें तो भाई 1520 mm का हमें इसके अंदर हाइट मिल जाती है। तो भाई ये सब तो इसके पूरे आउटर स्ट्रक्चर की हमने बात कर ली है। बाकी सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो वो है इसकी की, जो है कुछ ऐसी। कीलेस एंट्री हमें इसके अंदर दी गई है, कुछ ऐसी की हमें इसके अंदर मिल जाती है। आप एक बार देख सकते हो इसकी पूरी की। तीन बटन हमें इसके अंदर मिल जाती है। बस आपको एक छोटा सा काम करना है, कर देना है इस video को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। करते हैं इस video को स्टार्ट, बताता हूँ फिर मैं इन सबके बारे में। तो लेट्स सबसे पहले बात करें इसके फ्रंट लुक की, की मैं आपको बता चुका हूँ कुछ ऐसी की है, की के बारे में बात करेंगे क्या क्या फीचर्स हैं। बस अब बात कर लेते हैं इसके फ्रंट लुक की। तो फ्रंट लुक की बात करें तो हेलोजन हेडलाइट्स मिल जाती हैं, बगल में मिल जाते हैं इंडिकेटर्स और नीचे की साइड में मिल जाती है फॉग लैंप। बीच में कोई भी क्रोम का इतना खासा काम दिया नहीं है। सेंटर में मिल जाता है हमें Hyundai का लोगो और सामने से कुछ ऐसा इसका पूरा लुक हमें दे दिया गया है। चलते हैं इसके टायर की साइड, तो भाई स्टील रिम व्हील कवर के साथ हमें इसके टायर मिल जाते हैं, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। और 14 इंचेस के हमें इसके अंदर टायर दे दिए गए हैं। चलते हैं अब इसके ओ आर वी एम पे भाई, बॉडी कलर ओ आर वी एम मिल जाते हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल, और हमें मिल जाता है भाई इस बगल में इंडिकेटर। इंडिकेटर का लुक काफी ज्यादा प्यारा है। चले इसके डोर हैंडल पे, तो भाई क्रोम डोर, डोर हैंडल मिल जाते हैं, हमें मिल जाते हैं इसमें भाई कीलेस एंट्री नॉर्मली जब बटन से खुलता है, जैसे आपको अब सारी गाड़ियों में आ रहा है। ऊपर चले तो ऊपर की साइड में मिल जाती है भाई छोटी सी रूफ रेल्स और पीछे की साइड में मिल जाता है एंटीना। तो भाई ऐसा कुछ है इसका साइड से पूरा लुक। चलते हैं इसके पीछे वाले पोर्शन में। पीछे वाले पोर्शन की बात करें तो भाई हमें मिल जाती है हेलोजन टेल लैंप्स, पीछे की साइड हमें मिल जाते हैं इंडिकेटर्स, फॉलो मी बैकलाइट्स मिल जाती हैं, ग्रैंड i10 की हमें बैजिंग मिल जाती है, सेंटर में मिल जाता है Hyundai का लोगो, यहाँ मिल जाती है स्पोर्ट्स की बैजिंग और मिल जाता है हमें 1.2। पीछे रेयर वाइपर एंड डिफॉगर का कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया, गया है। और इस गाड़ी में एक जो चीज़ थी वो कैमरा इनबिल्ट आया था कंपनी से, क्योंकि इसका टॉप एंड से एक मतलब टॉप से एक नीचे वाला वेरिएंट है। पार्किंग सेंसर्स तो गाड़ी में मैंडेटरी है ही, ये तो काफ़ी टाइम से है। तो ऐसा कुछ है इसका पूरा आउटर का लुक। आप एक बार इसका पूरा आउटर लुक देख चुके हैं। चलते हैं भाई गाड़ी के अंदर। नॉर्मली मैं इसे चाहूँ तो मैं इसे अनलॉक कर सकता हूँ, बट हम नॉर्मल भाई जैसे घुसते हैं हम इसे इसी से अनलॉक करेंगे बटन से। खुली, चलते हैं गाड़ी के अंदर। सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई डोर की। डोर की बात करें तो भाई हमें मिल जाते हैं इसमें पावर विंडोज के कंट्रोल, जैसे कि आप देख सकते हो, और हमें मिल जाते हैं ओ आर वी एम से कंट्रोल। ये ओ आर वी एम से कंट्रोल काफी अच्छे हैं, यहीं से आप इसे एडजस्ट कर सकते हो जैसे आप नॉर्मली सारी गाड़ियों में करते हो। नीचे की साइड में मिल जाता है बोतल होल्डर, सीट्स की बात करें तो भाई दो ही साइड से एडजस्ट कर सकते हो सीट्स को आप, इसे आगे पीछे और इसे आगे पीछे, बस इतना ही कर सकते हो, और कोई एडजस्टेबल फ़ंक्शन नहीं दिया गया। बैठते हैं गाड़ी के अंदर, बाकी सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। सीट को कर देते हैं और थोड़ी सी तो भाई सबसे पहले मैं आपको एमआईडी डिस्प्ले ऑन करके दिखाता हूँ भाई, ऐसी कुछ इसकी एमआईडी डिस्प्ले। ये भाई ये आगे एमआईडी डिस्प्ले भाई यहाँ हमें स्पीडो मिल जाता है, यहाँ इसका आरपीएम मीटर मिल जाता है, यहाँ फ्यूल मीटर मिल जाता है। बाकी ये सब नॉर्मल नॉर्मल ऐसा कुछ खासा नहीं है, हमें सब एनालॉग ही मिलता है, डिजिटल में ऐसी छोटी सी डिस्प्ले मिल जाती है, यहाँ आपको किलोमीटर्स वगैरह दिख जाते हैं। बाकी अगर बात करें स्टेयरिंग व्हील की, तो स्टेयरिंग व्हील में केवल दो कंट्रोल्स मिल मिलते हैं हमें, रीसेट एंड ट्रिप के, बाकी और भी कोई हमें इसके अंदर कंट्रोल नहीं मिलता।
भाई लोग अगर स्टीरियो की बात करूँ तो भाई कंपनी से बटन वाला स्टीरियो आता है, ये touch screen stereo after market डलवाया, सात हज़ार के आसपास की कॉस्टिंग है, काफ़ी अच्छा है वर्क करता है। अगर आप सोच रहे हो मार्केट से डलवाने का तो आप डलवा सकते हो, कपलर टू कपलर फिटिंग करते हैं तो वायर कटिंग की कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो ये स्टीरियो भी काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है।
बाकी नीचे चलें तो हमें एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, इसके नीचे चलें तो हमें यहाँ स्पेस वगैरह मिल जाती है सामान रखने के लिए। इधर हमें यूएसबी का पोर्ट मिल जाता है, यहाँ ऑक्स का, और यहाँ मिल जाता है हमें कार चार्जर का। फाइव मैनुअल गियर्स हमें इसके अंदर मिल जाते हैं और ये काफी अच्छी फिनिश दी गई है क्योंकि भाई क्रोम में मिल जाती है तो काफी प्यारी लग रही है। नीचे चले तो नीचे में दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं, यहाँ में मिल जाती है मैनुअल हैंड ब्रेक और कुछ ऐसा लुक है इसका पूरा। ऊपर की साइड चलें तो भाई यहाँ में मिल जाता है इसका सनवाइजर, इस पर कोई भी मिरर नहीं है। इधर में मिल जाता है लाइट का ऑप्शन और इधर वाले सनवाइजर पे हमें मिल जाता है मिरर। तो भाई ये इसका पूरा सामने से लुक। डैशबोर्ड की बात करें तो लेदर की फिनिश नहीं, नॉर्मल प्लास्टिक की फिनिश के डैशबोर्ड में मिल जाती है। और भाई चलते हैं अब इसके को पैसेंजर साइड, फिर देखते हैं को पैसेंजर साइड से कैसा कैसा पूरा सीन है इसका। बाकी अगर देखें तो कंफर्टेबल गाड़ी है ये, और Hyundai की सारी गाड़ियों की बात करूँ ना भाई, स्टीयरिंग व्हील सबसे ज्यादा सही लगती है मेरे को इन गाड़ियों की, क्योंकि काफी कंफर्टेबल स्टीयरिंग व्हील है। अगर वरना की बात कर लें, बात कर लें हम क्रेटा वेन्यू वगैरह किसी की बात कर लें तो स्टीयरिंग व्हील काफी कंफर्टेबल स्टीयरिंग व्हील मिल जाती है। और इधर हमें मिल जाता है ग्लव बॉक्स, बाकी ऐसा कुछ खासा इसके अंदर है नहीं है। तो भाई ये हो गया को पैसेंजर साइड से पूरा अगर व्यू दिखाऊं तो ऐसा कुछ को पैसेंजर साइड से व्यू है। थोड़ी सी गाड़ी गंदी हो रही है वो यार, मैं साफ करना भूल गया था इस गाड़ी को आज। <laughs> अब चलते हैं पीछे वाले पोर्शन पे। पीछे वाले पोर्शन की बात करें तो भाई पैसेंजर साइड पे अगर बात करें तो डोर पे हमें ब्लैक और क्रीम फिनिश मिल जाती है। यहाँ मिल जाते हैं पावर विंडोज के कंट्रोल, नीचे साइड में मिल जाता है बोतल होल्डर। और सीट की बात करें कुछ ऐसी सीट्स हैं, मैं बैठ के दिखाता हूँ एक बार आपको। तो स्पेसिंग काफी ठीक है, आप नॉर्मली मैं बोला ना फाइव पांच लोग आराम से बैठ सकते हो, फाइव सीटर तो है ही है। पीछे की साइड ये अच्छा फीचर है भाई, यहाँ मिल जाता है एसी। मेरी बलेनो में एसी नहीं है यार, गर्मियों में ऐसी तैसी हो जाती है यार, एसी होना जरूरी है। ये मैं डालूंगा जरूर कि यार उन्हें थोड़ा मारुति में काम करना चाहिए एसी के लिए। कुछ ऐसा पीछे से लुक लगता है, काफी प्यारा पीछे से लुक लग रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पे, काफी प्यारी लग रही है बिना स्टीयरिंग कवर के भी। तो ये कुछ ऐसा लुक है इसका पीछे से। बाकी यहाँ हमें दो हैंडल्स मिल जाते हैं और स्पीकर सारे गेट्स पे हमें मिल जाते हैं। भाई अब चल लेते हैं इसकी बूट स्पेस पे। तो अगर मैं बूट स्पेस की बात करूँ ना भाई, तो भाई काफ़ी ठीक ठाक बूट स्पेस हमें इसके अंदर दे दी गई है। तो भाई ये अगर बूट स्पेस की बात कर लेते हैं तो ऐसा कुछ हमें मिल जाता है। 256 लीटर की बूट स्पेस हमें इसके अंदर मिल जाती है। ठीक है यार, बूट स्पेस में कौन सी दिक्कत है। नीचे हमें मिल जाता है इसका स्पेयर व्हील, 14 इंच का स्पेयर व्हील मिल जाता है स्टील रिम के साथ। अब तो अलॉय व्हील आ रहे हैं, बट इस स्पेयर व्हील में अब भी कोई अलॉय व्हील का सीन नहीं है। यहाँ मिल जाती है हमें पार्शियल ट्रे। अब भाई इसके बाद चलते हैं गाड़ी की ताकत की ओर, चलते हैं इसके इंजन की साइड, फिर बताता हूँ आपको सारी चीजें। इंजन करते हैं अनलॉक, बाकी सब बताता हूँ फिर चीजें। ये देखो भाई यहीं से इंजन अनलॉक होता है। तो भाई अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें ना तो गाड़ी में बिल्ड क्वालिटी तो बड़ी सही है, क्योंकि इंजन की बात कर लें तो 1200 सीसी का पेट्रोल इंजन हमें इसके अंदर मिल जाता है, जो कि मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 81 बीएचपी की और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है 114 एनएम का। तो भाई अगर देखा जाए तो अच्छी खासी फाइव सीटर व्हीकल ये है। अगर आप तीन चार लोग हो फैमिली में तो आप इसको अच्छे से परचेज कर सकते हो और मेंटेन भी कर सकते हो। हाँ, थोड़ी बहुत Hyundai की मेंटेनेंस कॉस्ट ज्यादा है, पर मैं कहूँ सेफ्टी वाइज भी गाड़ी अच्छी है। तो भाई लोग इस गाड़ी का ओनरशिप रिव्यू मैं जल्दी लेकर आऊंगा, इसके ओनर से पूछूंगा कि भाई कैसा कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा है छह सात साल में इस गाड़ी के साथ। चौबीस पच्चीस हजार के आसपास ये गाड़ी अप्रोक्सीमेटली चल चुकी है। तो अगर भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को शेयर करना और भाई थोड़ा सा सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, जरूर लेके आऊंगा इसका ओनरशिप रिव्यू। तब तक के लिए ख्याल रखिए, बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.